टेस्ट आफ नॉलेज में आपका स्वागत है सफलता की कुज़ी अब तैयारी हम करेंगे स्लोगन के साथ मैं तरुनकुमाश शर्मा मौनिंग 4 एम आपके सामने लेकर आया हूँ करेंट अफियर्स 16 अप्रेल 2020 का बोथ हिंदी और इंग्लिश लैंग्विज में ये हर एक एक एक्जाम में हेलफुल होगा जो 2020 में होने वाले हैं आगे बढ़ने से पहले टाइम टेबल को हम जरा चेक कर लेते हैं मौनिंग 4 एम जो अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ करेंट अफियर्स आफ्टरनून 12 प्यम ऑथरेंड बुक्स इवनिंग 7 पीएम बैंकिंग सिस्टम और इवनिंग 10 पीएम हिस्टरी के बरबात होती है हमारी आगे बढ़ने से पहले एक और इंपॉर्ड इंफॉर्मिशन से इंडियन पॉलिटी एम लक्षमी कांथ की 6 एडिशन हम सुरू करने जा रहे हैं हैं तो प्लीज इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि दूसरों की मदद हो सके आज का पहला करेंड अपिरस का कोश्चन है विच इंडियन स्टेट विल बी दा फॉर्स तु स्टार्ट टेस्टिंग ओफ कोविड नाइंटीन सैंपल कोविड नाइंटीन नमूनों का परिक्षन सुरू करने वाला पहला भारती राज्य कौन सा होगा तामिल नाडू, नागरलेंड, बिहार या उत्तर परदेश इसका करेक्ट एंसर में बताने जा रहा हूँ वो है उत्तर परदेश उत्तर परदेश ने परिक्षन सुरू कर दिया है ये पहला राज्य हुआ है जिसने कोविड-19 जो टेस्ट किया है परिक्षन को आपको ये बताना हुई जा प्रेजर्ट चीफ मिनिस्टर आफ उत्तर परदेश कमेंट बॉक्स में एंसर बताईए कि इसका करेक्ट एंसर है डियाडियो डियाडियो ने किशोक नाम का एक कोविड नमूना संग्रह किया है सो आपको ये बताना है कि इन विच येर वाज डियाडियो एस्टैबलिज डियाडियो की स्थापना किस वर्स हुई थी विच नेशन हैस अलाओड वीजा एक्सेंशन फॉर एच वन वी वीजा होल्डर्स किस देश ने एच वन वीजा धारकों के लिए विजा विस्तार के नुमती दी है इसका करेक्ट एंसर है युएससे ने एच वन वी वीजा धारकों को वीजा विस्तार के अनुमती दे दी है मतलब एक्सेंशन हुआ है और टाइम दिया गया है वीजा होल्डर्स को और इसका हेट क्वाटर का है कमेंट बॉक्स पर बताइए विज सिटी वर सेडूल्स तो होस्ट फॉर्टिफो सेशन ऑफ वर्ल्ड हेरिटेज कमीटी अव युनेस्को डैट है नाव बीन पोस्ट वॉन किस सहर को युनेस्को की विश्व धरावर समीती के चौलिस सत्रिकी मेजवानी करने के लिए निरधारित किया गया था जिसे विस्थगित कर दिया गया है वुहान, फुजो, सौटलेक्सिटी या डबलेन इसका करेक्ट टैंसर है फुजवान, यह चाइना की एक सिटी है फुजवान, और जहां से कोरोना वाइरस शुरू हुआ था वुहान, कन्फ्यूजर मत रखियेगा फुजवान, फुजो एक अलग जगा है और वुहान एक अलग जगा है, तो फुजो में यह हुआ है, चौ महामारी थी, वह उन्यस सो बीस के दशक में आई थी, उसका क्या नाम था? तो इसका correct answer है देखे गाइज मैंने यहाँ पर एक image के तुरू से बताने की कोशिस की है कि उस समय भी ऐसी ही जो महा मारी थी लोग मर रहे थे लाखों के तादात पे तो यह image देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा यह 90-20s की image है तो गाइज अगर session पसंद आ रहा है तो like करना ना भूले जितने question पूछे जा रहा है comment box पर answer दीजे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि दूसरों को भी पता चल सके कि यहां सबसे पहले करें डेफेस पूर एम नजर आता है आपको तो गाइज सबसक्राइब अब तक नहीं किया तो सबसक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजे आगे बढ़ते हैं विश नेशन विल होस्ट एशियन बॉक्सिंग चैंपियंसिप 2020 तो 2020 कौन सी रास्ट एश्याई मुक्यबाजी चैंपियंसिप की मेजवानी करेगा जापान चाइना इंडिया या फरीका इसका करेक्ट टैंसर है इंडिय इंडिया 2020 की जो रास्ट एश्याई जो चैंपियंसिप होने वाली है मुक्यबाजी में उसकी मेजवानी करेगा उसको होस्ट करेगा विष्यव स्वूस्त संग॥न को अपनी फंदिंग रोक दी है जर्मनी चाइना युएससे यर इंडिया किस ने व्रेंड है इसका क्रेक्ट टैंसर है USA USA ने World Health Organization को funding रोग दी है due to coronavirus आपको यह बताना है कि World Health Organization का headquarter कब कहां है और इसका establishment year क्या है next ICMR has stated in a journal that in which country it has dedicated coronavirus in two species of bats टेरोपोस and Rossitus ICMR ने एक जर्नल में कहा है कि उसने किस देश में जमकाद़ों की दो प्रजातियां एक है टेरोपस और रूसेटस में coronavirus का पता लगाया है इंडिया पाकिस्तान नेपाल यह चाइना इसका correct answer है इंडिया इंडिया में दो चमकाद़ में coronavirus का पता लगाया गया है एक है तिरो पास और एक है रूसेट थास यह बहुत ही चिंता का विशा है हमारे लिए विच सॉब्वेर हैस बिन जॉइंटली लॉज़ बाइ अटल इनोवेशन मिशन नीती आयोग और नाशन इंफॉर्मेटिक सेंटर अटल इनोवेशन मिशन नीती आयोग और रास्टी सूशना इनोवेशन इनोवेशन हम और को लापट तो आप देख सकते हैं तीनों का लोगो नैशनल इंफॉर्मेटिक सेंटर नीति आयोगर इनोवेशन मिशन नी साथ में मिलकर एक सॉप्वेर को बनाया जिसका नाम है को लेपकाट नेक्स देख लेते हैं हाव मेनी मिलियंस यूए डॉलर था इंटरास्टे मुद्रा को उसने दुनिया के पचीस सरवादी गरीब देशों के छे महीने के रिण भुगतान को रद्ध करने के लिए कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर के प्रस्ताव को मंजूरी दी है ताकि उन्हें कोरोना वाइरस महामारी से निपटने मदद मिल स क्विक्रा फैंड्र्ड मील्येन यूप दॉलर दॉ हंड्रिड मीलियन येज दॉलर या 700 म estaban इसका है है फाइव धून फेक्श्टा लोगो एगिन गाई आपके लिए क् Bosick दोव एग्व्यां करण के सविद्ग ऑप कहा है उसका establishment year भी आप comment box पर बताईए फ्रेंच President Emmanuel Macron has announced to extend the lockdown lockdown by May with the COVID-19 France के रास्टपती Emmanuel Macron को लेकर lockdown कितने मई तक बढ़ाने की घोशना की है यह नेरेंद्र मोदी के बाद यह announcement की गई है हमारे जो प्रधानमंत्री है मानने यह प्रधानमंत्री उनके announcement के बाद इनों ने भी announcement की है तो यह announcement कितने तारिक तक बढ़ाने की हमारे 3 मही तक है इनके कितने तारिक तक तो देख लेते हैं 11 मी तक Emmanuel Macron ने अपने वहां lockdown को बढ़ाने की घोशना की है तो यह है Emmanuel Macron आपको यह बताना है ऊज्ए यह कस समय प्रसिडेंट बने थे फ्रांस के कौन से येर में ये प्रसिडेंट बने थे रिसेंटली इंडिया इन विच कंट्री साइंस एंड टेकनोलोजी फोरम है प्रपोस्ट वुआ कॉन वर्च्वल नेटवर्क तू डिल विद कोवेड नाइटीन हाली में भारत और किस देश के विज्ञान प्रपोस्ट की की फोरम ने फोवेड नाइटीन से निपटने है तो आभासी नेटवर्क पर कार करने का प्रस्ताव दिया है चाइना भूटान अमेरिका या जापान इन दोनों के जो साइंस एं टेकनोलोजी हैं मिलकर वर्च्वली नेटवर्क डिल करेंगे कोवेड नाइटीन से लड़ने के लिए इसका करेक्ट टैंसर है अमेरिका अमेरिका और इंडिया ने की विज्ञान और प्रधिकी ने कोव अधर दीजे मुझसे कनेक्ट होने की कोसिस करिए तभी मैं आपकी मदद कर सकूंगा अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले और इंस्टेंट नोडिफिकेशन के लिए पीडिएफ क